1604 में आज इक दिन अमरिस्सर के स्वण मंदिर में आदी गुरू गुरंथ साहिब की प्रति स्थापना की गई थी गुरू गुरंथ साहिब सिक्धर्म का पवित्र गुरंथ है इस गुरंथ को आदी गुरंथ के नाम से भी जाना जाता है गुरू ग्रंथ साहिब के प्रतम संग्रे करता सिखों के पांचवे गुरू अर्जुन देवजी थे उनके बाद भाई गुरुदास इसके संपादक हुए इस ग्रंथ में कुल 1430 प्रिष्ट हैं इसमें केवल सिख गुरू के ही नहीं बलकि 30 अन हिंदू और मुसलिम भक्तों की वाणिया भी संमिलित हैं गुरू ग्रंथ साहिब में जैदेव और परमानिंद के समान ब्राम्मर भक्तों की वाणिया भी हैं गुरुग्रंद साहब की भाषा बड़ी ही सरल सुबोद, सटीक और जन्समुदाय को आकर्षित करने वाली है 1970 में आज एक दिन जर्मन दाशनिक और वैग्यानिक जॉर्ज विलहेल्म फ्रीडरिश हेगल का जन्म हुआ था इस टुट गार्ट में जन्में फ्रीडरिश हेगल के घर को अब संग्राले में तबदील कर दिया गया है यहां साल भर देश विदेश से परटेक और रिसर्चर पहुंचते रहते हैं इस संग्राले में हेगल के जीवन और काम से जुड़ी धेरो सामगरी निशानिया और दस्तावेश सभाल कर रखे गए हैं हेगल जर्मनी की येना युनिवर्सिटी में पढ़ाते थे येना पर नेपोलियन की सेना ने चड़ाई कर दी थी और हेगल को वहां से भागना पड़ा था वो अपने साथ केवल अपना प्रमुग दाशनिक अध्यान फेनोमेनोलाजी ही ले जा सके थे 1950 में आज एक दिन BBC ने बिर्टन के बाहर से दुनिया में पहली बार टेली विजन का सीधा प्रसारन किया था दो घंटे का ये प्रसारन फ्रांस से किया गया ये कारकरम इंगलेंड से फ्रांस तक भेजे गए दुनिया के पहले टेलीग्राम की शताबदी मनाने के लिए आयूजित किया गया था टेली विजन पर रिचर्ड डिम बलाबै और एलन एडर ने इस सीधे प्रसारन के दोरान कैमरे के सामने कमेंटरी की इस एतिहासिक प्रसारन को बनाने में दो महीने से भी ज्यादा का समय लगा ये प्रसारन इसलिए संबब हो सका क्योंकि इस समय तक छोटे टेलिविजन के लिए रेडियो लिंक की तकनीक का विकास हो चुका था इससे पहले सीधे प्रसारण का दायरा भी सीमित था जो 40 किलो मीटर तक ही हो सकता था इस सीधे प्रसारण के लिए पांच छोटे रेडियो लिंक स्टेशन बनाए गए ताकि वो सिगनल को ग्रहन कर आगे प्रसारित कर सकी 1976 में आज एक दिन गायक मुकेश का निधन हुआ था सुरो के बाश्शा मुकेश ने अपना गायकी सफर 1941 में शुरू किया था इनका सबसे पहला गाना दिल ही बुजा हुआ तो था निर्दोश फिल्म में मुकेश निया बिनाय के साथ साथ गाने भी खुद गाये थे अभिनेता मोती लाल पर फिल्म आया गाना दिल जलता है तो जलने देखो शुरूताओं ने खुब पसंद किया मुकेश को एक बार राश्ट्री पुरस्कार और चार बार फिल्म फेर पुरस्कार से नवाजा गया 1989 में आज एक दिन भारत के आखरी गवर्नर जनरल लॉर्ड लुइस माउंट बैटन की बम धमाके में मौत हुई थी आयरलेंड में एक निजी नाव पर हुए बम धमाके में माउंट बैटन के अलावा उनके पोते निकोलस और नाव चालक भी मारे गए थे दुर घटना के बाद एक चश्मिदीद ने बताया कि बम धमाका इतना जबरदस था कि नाव के टुकड़े हो गए और उस पर सवार सभी लोग समुद्र में समा गए पास के मचुवारों ने मदद करने के भरपूर कोशिश की और लॉर्ड माउंट बेटन को पानी से बाहर निकाल लिया लेकिन उन्होंने मौके पर ही दम तोड़ दिया इस हमले की जिम्मेदारी I.R.A. संगठन ने ली थी इस हमले की कुछी देर पहले I.R.A. की सीमा पर भी हमला हुआ था जिसमें 18 सैनिक मारे गए थे